और एक असा में बहुत बड़ा प्रस्ण भी खड़ा कर दिया है इंडिया तुड़े एनी ने कि वो बोडी डबुल यूज किया था बास कुछ मतलब बास का सामने जो रहूल गांधी को दिखाई देते हैं वो रहूल नहीं होता है रहूल अंदर में आठ लोगों को बैठने का एक उनका कमरा है ओ कमरा में बैठता है बाहर ही यूज बोडी डबुल डबुल ड़ाट इस दा क्वेशन ए सैनल है स्पूज इंडिया तुड़े एनी इस रहूल गांधी बोडी डबुल पार्ट भारत जोलो यात्रा आप देखो यह सामने जो लोग बैठा है उसको राहूल गांधी नहीं लगते हैं दूर से राहूल गांधी लगते हैं मैंने तो देखा नहीं हूँ बड़ आप यह ट्विट देख लिजे मैंने मुश्कू कॉंग्रेस का लोग एतना ही बटाया कि अंदर में आठ लोग बैठने का बास में बहुत ज़्यादा स्पेशियल जागा है ज़्यादा तर समय ओही रहता है तो बास का सामने कुन रहता है जो लोगों को आप लोग फोटू खिशता है राहूल राहूल बूल के तो ये इंडिया टुदे एनी हैस त्विटेट की इस राहूल गांधी बोडी डबूल पार्ट अभारत जुरो जप्रा ये तुए एक इस्षू हो गया और फोन दिखा अरिकास का समाधी में जाने के लिए आपको मैंने मना किया हूं क्या एक जगा में जाने के लिए मना किया ओ भी मना नहीं है भाई तीन बाजे का बात जाईए क्या महापुरु स्रीमन संकरडेप के लिए अगर आपका एतना भक्ती है कांती वेट फो टू आवर्स हमें भी रुखवा देटा है कभी कि अभी मात आईए कभी हम जाते हैं बोलता आप दुरे सेंस करके आओ आपको कुर्टा में आपको अंदर जाना नहीं है और मंदिर में तो जाना ही नहीं था मंदिर तो तो तीसाट में था अगर आप कंस्पिरे से देखो बतवरबा थान में अगर किसको जाना है तो उनको धूती और पंजाबी पहनना पड़ा है यह थान का रूल है लेकिन राहूल जी तो टीसाट और जीन्स में था उनका तो मंदिर जाना ही नहीं था सत्र में जाना ही नहीं था तमासा करने का उन को मुण था श्रभा पार हुआ गौहाती में आया लेकिन मा घमयकळी डरशन नहीं किया आ अगे बाह कि दक्तर भुपेन हाजरिका का समाधी से आप गुजरे अस्योर है आपने भुपेनाजरिका का समाधी में भी दो मिनित नहीं रुके फिर आगे जाके आपने जो असाम का कॉमीनियल हर्मोनी का जो एक बहुत बड़ा रिफ्लेक्शन है हईगिरिप माधव और पौामक का टेंपल हिंडो मुसल्मान दुनों समुदाई का लोग जिसको बहुत मानते हैं ओर टेंपल का सामने आप गुजरे लोग उहां में खारे थे आपको वेलकम करने के लिए आपने ओहां में भी नहीं गिया फिर आपने बौड़ पेटा से गुजरे पादबाव की सत्र में महापुरु स्रीमन संकरडेव में जीवन का सबसे अमुल्ल समय ओही था अगर बौड़ द्रबा में आपका दर्शन नहीं मिला आप पादबाव उसी सत्र में क्यूं नहीं गिया फिर बॉल्डपेटा सत्र जो असाम का सबसे बड़ा सत्र है बॉल्डवा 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 बॉल्ड आपने आसाम आया भुपेन हजरिका का समाधि में दो मिनित नहीं रुका, आपने बरपेटा पादवा उसी सत्र में नहीं गिया, आपने ढूबरी में एतना बहुत बढ़ा गुरुद दोरहा है, आप उहां क्यों नहीं गिया? कि उहां जाने के लिए मैं मना किया था? में तू उल्टा कॉंग्रेस से लोगों को बताया कि भाई बतर द्रबा कोई कारण में अगर नहीं भी गिया कम से कम पाद बावखीर तक उनको लेके जाओ अच्छा लगेगा पिर हमारा लोगोंने बताया कि आईए अपको कमाएकसा मांका अब दर्षन करके जाएए उनका टीम भी गिया रेकी भी किया आप खबर लिजे उनका टीम ने मांका मंदिरका रेकी भी किया जाने का लेकिन मा का मंदिर में नहीं गिया तो ये याट्रा क्या याट्रा ठा और याट्रा काप समय देखिए असाम में एक बहुत बड़ा कॉमीनियल क्लैस खारा करने के लिए उन्होंने सरयन रशा था गौहाती में तो उनका एक जलग हमें देखने के लिए मिला लेकिन उनका बहुत बड़ा conspiracy था कि राम मंदिर का प्रानपटिस्ता का समय में आसाम से गुजरे और आसाम में बहुत बड़ा clash हो जाए लेकिन हमारा पार्टी का लोग या जो भी रामभक लोग सब ने काफी अपने आपको रेस्ट्रेइन किया और आसाम में गरवरी होने नहीं दिया तो इसलिए मैं आसाम बासियू को धेनबाद देता हूँ और राहुल जी मैं आपको बोलना साथा हूँ कि आपने लासिब बरफुकन का समाधी में नहीं जाके आपने बरपेटा पादबाउसी सत्रों में नहीं जाके आपने मा कमाइखा मंदिर में नहीं जाके आपने धुबरी गुरुद्वरा में नहीं जाके आपने जो आपका अपने अहंकार दिखाया या अहंकार को असाम का जनता अच्छा से आपको लोग सभा सुनाओ में आपको डेख लेगा ये मैं आपको आज ही कमिट्मेंट देता हूँ आप मेरा कमिट्मेंट ले लीजिए असाम में पहले से भी कम सित मिलेगा कॉंग्रेस को और अच्छा अच्छा भोत का मर्जिन से हम लोग कॉंग्रेस पार्टी को हराऊंगा ये भी वादा आप आज ही मेरे से ले लीजिए